आप वो जंग कभी नहीं जीत सकेंगे जहां लड़ाई अपने आप से हो। यही वजह थी कि चीन ने इसका खूब फ़ायदा उठाया, जिसका नतीजा ये था कि नॉर्थ ईस्ट जो भारत का इंजन हो सकता था उसमें काफ़ी समय लगा, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि ये इंजन अपनी पहली रेस में दौड़ने के लिए तैयार हो चुका है। ये तो आप जानती हैं कि नॉर्थ ईस्ट में उग्रवाद हिंसा किस तरह की थी। वहीं असम में उल्फा के हिंसा का इतिहास लंबा है। यही वजह थी कि जो असम में ऑयल रिजर्व थे वहाँ से तेल और गैस के प्रोडक्शन को लेकर इसमें हर बार ये उग्रवादी समूह अपने नापाक इरादे से कभी इंडियन ऑयल गैस पाइपलाइन उड़ा देता था तो कभी ये टैंकर पर हमला कर देता था। यही वजह थी कि जो प्रोडक्शन तेल और गैस में होना चाहिए था वैसा नहीं हो पाया, जिसकी वजह से भारत इस रीजन में अपनी कम ताकत लगा रहा था। वहीं उग्रवादी समूह की वजह से ही जो निवेश और इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जाना था वो भी समय रहते नहीं हो पाया। साथ ही जो आम लोग थे उनका भी ये कहना था कि सरकार उन पर ध्यान नहीं दे रही है। लेकिन अब एक ऐसी खबर सामने आ रही है जहां एक ऐसा ऐतिहासिक समझौता हो चुका है जो नॉर्थ ईस्ट में नई क्रांति लाकर रख देगा। दरअसल इस समझौते के तहत भारत सरकार ने उल्फा के साथ एक शांति समझौता कर लिया है और इस शांति समझौते के तहत उल्फा को ही रद्द कर दिया जाएगा और वहां लोकतांत्रिक नियमों को फॉलो किया जाएगा। यानी कि अगर वो अपनी पार्टी बनाना चाहता है तो बना सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें इलेक्शन प्रोसेस को फॉलो करना होगा। इसके अलावा आगे से उल्फा नॉर्थ ईस्ट रीजन में और असम में किसी तरह का वायलेंस नहीं करेगा। मतलब जो तेल के भंडार देश के अंदर सुरक्षित नहीं थे वो अब इस पीस डील से फ्री होते हुए दिखाई देंगे। मतलब अब पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जा सकेगा। साथ ही इस शांति समझौते पर सिंगापुर की काफ़ी समय से नज़र थी और वो ये देख रहा था कि कब इससे छुटकारा मिल सकेगा। आप देखिए, जैसे ही शांति समझौता हुआ सिंगापुर ने भी इसे सराहा। सिंगापुर ने कहा है कि इस उपलब्धि के कारण पूर्वोत्तर क्षेत्र में सिंगापुर से विदेशी निवेश में वृद्धि होगी। ये पूर्वोत्तर में शांति की दिशा में बड़ा कदम होने वाला है और ये भारत के लिए बड़ी बात है, क्योंकि पहले ज़्यादातर बड़ी कंपनियां नॉर्थ ईस्ट में उग्रवाद के चलते अपना निवेश करने में यहाँ रुचि नहीं दिखा रही थी। लेकिन जैसे कि अब ये शांति समझौता हो चुका है, सिंगापुर ही नहीं जापान भी बड़े निवेश के साथ तैयारी में खड़ा है। और ये भारत के लिए दोहरी खुशी इसलिए भी है क्योंकि भारत के इस समझौते से चीन को पानी में आसानी से उतारा जा सकेगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का खड़ा होना चीन को बैठाने के लिए बड़ा कारगर कदम होने वाला है, क्योंकि इससे भारत के नॉर्थ ईस्ट को भारत के अन्य राज्यों से तेजी से जोड़ा जा सकेगा। और ऐसा होते ही आप भारत की ताकत का अंदाज़ा नहीं लगा सकेंगे, भारत इतनी तेजी से आगे बढ़ेगा।